ब्रिटन में मंदिर पर हुए हमले पार पूरी दुन्या में विरोध हो रहा है। लंदन दौरी की इज्राज़त नहीं मिले पार साधवी रितंबरा का दौरा रद हो गया है। न्यूजेट इन इंडिया से खास बातशीत में उन्होंने कहा कि हिंसा से समाज में भैपर पैदा करने की कोशिच की जा रही है। अपने सपनों का बिजनस शुरू करने के लिए आपको कोई भी बैंक बिजनस लोन नहीं दे रहा। बिजनस लोन लेने का सीक्रेट जानना चाहते हो तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए। लेकिन वहाँ पे पहले से इन लोगों ने इस तरह के बातावन का निर्मान किया कि वहाँ की गौर्मिंट ने वहाँ मुझे जाने को रोग दिया। जिस दुर्गा भवन मंदिर में आपका कारकरम था इस मेथमिक में वहाँ तोडफोड की गई पठाके फोड़े गए बोतले फेकी गई तीन सो लोगों का हुजूम पहुंचा अंदर प्रवेश करता है और नारे बाजी करता है आपके कारकरम के विरोध में जो की अस्थग आग्यपूरण है नहीं कभी किसी हिंदू समाज ने किसी के धार्मी किस्थान पर जाके इस तरह का आचर्ण किया प्रांस के राष्टपती इमैनुल मिक्रॉण ने संयुक्त राष्ट महासभा में बोलते हुए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की तारीफ की और दो टूक बोल दिया कि प्रधान मंत्री का ये कहना सही है कि ये युद्ध का समय नहीं है कुछ दिन पहले समिट में प्रधा शांति से सुलजना चाहिए युक्रेन जंग पर तो भारत का स्टैंड शुरू से साफ है वो बार बार कह रहा है कि युद्ध रुके और बाचीत शुरू हो उस्वेकिस्तान के समरकंद में भी भारत के पी-म ने पुतिन से यही कहा और बोल दिया कि आज का युग युद् मतलब युद्ध के मुद्धे पर भारत के प्रथान मंतरी के स्टैंड की दुनिया मुरीद हो रही है क्योंकि उनका मानना है कि ये समय पूरब और पश्चिम के जगड़े का नहीं बलकि दुनिया को उर्जा और आर्थिक संकट से निकालने का है जिसके लिए युक्रेन ज बाइडन की सामने आया साया कि राष्टर आमसक्में वह ते हुए राश्च्छपती बाइडन पर तीक हमला बोला ओना बायाद समय पर बाइडन ने पोतिन को खेरा है उन्होंने कहा कि पर मानों बम वाली जंग कभी जीती नहीं जा सकती उन्होंने यह भी नहीं किया जाना चाहिए वाइपूर भी युक्रेन में जन्मत संग्रे कराने के पुतिन के एलान को भी उन्होंने शर्मनाख बताया स्थिट्ट्ट्टेल नहीं को भी लुक्रेन में जो पुतिन खुतिन जिनल्न फुक्रेन में जन्मत में करते हैं